नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रजनीकांत, आप देख रहे हैं National Thoughts और आज हम आपको लेकर चलते हैं अपने खास कार्यक्रम में काम की बात की ओर। और आज हम आपको बताएंगे कि शिक्षा की वो विधा जो पढ़ने की नहीं बल्कि सीखने की चीज है। जैसा कि प्राचीन काल की अगर हम बात करें, उत्तर वैदिक काल में भारत का अपना शिक्षा का बहुत ही बड़ा महत्व रहा है और उस वैदिक काल में शिक्षा को सीखा जाता था। आज जिस उम्र में जितना वजन नहीं बच्चे का होता, उससे ज़्यादा वजन का बस्ता उसके पीठ पर लदा हुआ होता है। तो आज हम इसी विषय पर बात करेंगे। हमारे बीच में है Muni International School के संस्थापक शिक्षाविद डॉक्टर Ashok Thakur. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
और आज हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि शिक्षा की वो कौन सी विधा है, वो कौन सी मैथोलॉजी है जिसको देखने के लिए देश के ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोग आपके इस स्कूल में आने लगे हैं।
धन्यवाद रजनीकांत भाई, बहुत सुंदर आपने सवाल रखा कि बच्चों के बैग बहुत भारी हैं, जितना उनका वजन नहीं है उतना ऊपर बैग है। मैं तो अक्सर इस बात को सोचता हूँ कि हम उसको वजन उठाने के लिए तैयार कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। दोस्तों, एक सवाल अक्सर मैं सोचा करता था कि बैल कौन पैदा करता है, बैल का जन्म कौन देता है। लोगों ने मुझे कहा कि एक गाय माता होती है, वो बैल पैदा करती है। बैल आप समझ रहे हैं, वैसे कहीं कहीं उसको मान सम्मान के लिए शक्ति का परिचायक भी बोलते हैं, मगर यदि आप किसी व्यक्ति से कहें कि तुम बैल जैसे लग रहे हो तो वो बुरा मान जाता है। तो कौन बैल पैदा करता है? तो लोगों ने कहा गौ माता पैदा करती है। मैंने कहा नहीं, बैल गौ माता बैल नहीं पैदा करती। गौ माता या तो गाय पैदा करती है या सांड पैदा करती है। ये तो समाज के चलाक लोगों ने एक जानवर के साथ मजाक किया और उसको बैल बना दिया। उसको ये समझ नहीं आता कि मैं दूध देने के लिए हूँ या मैं बच्चे पैदा करने के लिए हूँ। वो बैल बना बना बेचारा मजबूरी और मैं समझता हूँ असमर्थता का एक परिचायक बन जाता है और वो ढोता रहता है समाज और दुनिया की ज़रूरतों को। ऐसा ही हमने बच्चों के साथ कर दिया, क्योंकि किताबें स्कूल की प्रॉपर्टी होनी चाहिए थी, बच्चों की नहीं।
बच्चों की प्रॉपर्टी ज्ञान होनी चाहिए थी। जब दुनिया जीना सीख रही थी मेरे भारत में, क्योंकि भारत एक प्रयोग की धरती रहा है, भारत कोई सामान की धरती नहीं है कि आपके पास कितना बड़ा जहाज है, कितना बड़ा ये है। मेरे देश में तो त्याग को बड़ा माना। तो मेरे देश में कहा था कि बच्चों से कि बच्चों ज्ञान के प्रमाण बनो, बैग कैरी ना करो। किताबें आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, मगर स्कूलों ने बिजनेस के लिए किताबों को बच्चों की प्रॉपर्टी बना दी। मैंने सबसे पहला अपना काम यही किया कि किताबें हटाई, बच्चों को टैबलेट लगाया, डिजिटलाइज किया, क्योंकि अगले 10 साल में जब ये बच्चे मार्केट में आएंगे, मुझे नहीं पता दुनिया किस तरह का नई टेक्नोलॉजी से वास्ता कर रही होगी, क्या क्या नई टेक्नोलॉजी में चीज़ें होंगी। मुझे ये डर लग रहा था कि मैं विक्टिम पैदा करके 10 साल बाद दूंगा या दुनिया के विजेता दूंगा। तो सबसे पहले मैंने किताबों का बोझ हटाया। आज एक टैब का वजन 1 किलोग्राम है, 1.25 किलोग्राम का टैब होता है। उसके बाद एक पानी की बोतल बच्चे के पास, एक कॉपी है, बस 3 चीज़ों के साथ बच्चा पूरी दुनिया को मुट्ठी में करने चल पड़ा। अब जैसे कि रजनीकांत जी ने बड़ी सुंदर बात पूछी कि वो क्या विधा थी, क्या तरीके थे जिससे बच्चे स्वयं की पहचान कर गए और अपने आगे बढ़ गए। दोस्तों, दुनिया में कोई भी आदमी बेवकूफ़ होने के लिए पैदा नहीं हुआ। दुनिया में बेवकूफ़ होना बहुत मुश्किल है और समझदार होना बहुत आसान है। दुनिया समझदार होने के लिए पैदा हुई है, बेवकूफ़ होने के लिए नहीं। आज बच्चे एनर्जी से भरे हुए हैं। जैसे कि मैंने पीछे कहा कि सब स्कूल में सबसे ज़्यादा एनर्जी बच्चों के पास है, थका हुआ टीचर है। सिस्टम की विडंबना देखिए कि वो टीचर से कहता है जिसके पास एक्सपीरियंस है परंतु एनर्जी कम है, उसको बोलता है कि आप आठों पीरियड बोलो, और जिसके पास एनर्जी भरी है उसको बोलता है आप चुप रहो, डिसिप्लिन के नाम से। मैंने इसी को चैनलाइज किया। मैंने बच्चों को कहा कि आप बोलो और टीचर को कहा कि आप अपने एक्सपीरियंस से ये सुनो कि ये सही बोल रहे हैं या गलत बोल रहे हैं, क्योंकि बच्चा कैसे जानेगा कि मैं गलत बोल रहा हूँ? अगर वो स्कूल में वो अभ्यास नहीं करेगा तो कैसे जानेगा मैं गलत बोल रहा हूँ? अगर एजुकेशन आपने देनी है, क्योंकि एजुकेशन जो है वो जीने के लिए ज्ञान है, ये आपको मालूम है। अब अगर एजुकेशन देनी है तो किस अर्थ से दी जाए, किस तरीके से दी जाए। देखिए, मैं अक्सर देखता हूँ कि मेरे देश के योजनाकार, बड़े शिक्षाविद शिक्षा कैसे दी जाए यूरोप की तरफ देखने जाते हैं। मुझे लगता है कि अजीब सी कहानी है कि मेरे घर की चाबी मेरे घर के पास गुम हुई और ढूंढने जाता हूं मैं फिनलैंड में उस चाबी को। ये कुछ ऐसा ही मुझे दिखाई देता है। मेरे दोस्तों, भारत जो शिक्षा की कि मैं जन्मस्थली बोलूं तो शायद ज़्यादा अतिशयोक्ति होगी, मगर शिक्षा की एक बहुत बड़ी प्रयोगशाला रही है। यहाँ लोगों ने सैकड़ों साल अपने जीवन के पीढ़ी दर पीढ़ी दिए हैं उस शिक्षा की चीज़ों को स्टैब्लिश कर देने में। ऋषि नाम की एक क्लास तक हुआ है कि जो रिसर्चर थे, जिन्होंने अपने जीवन को अपने आश्रमों में प्रूव करके दिखाया कि कोई भी चीज़ें कैसी थी। तो प्रयोग की तो ये बहुत बड़ी धरती रही। तो ये कैसे होते थे प्रयोग? मैंने उसी सिस्टम को इस्तेमाल किया जो भारतीय पुरातन जिसको बोलते हैं, पुरातन नहीं होता कभी भी, वो तो हमेशा नवीन होता है। मैंने उसी तरीके को इस्तेमाल करा। सबसे पहले तक्षशिला, नालंदा, मगध जैसी बड़ी यूनिवर्सिटियां हजारों साल पहले तीन विद्याओं के कारण फेमस थी। उनमें सबसे पहले था श्रवण, फिर मनन और फिर निध्यासन।
जी।
निध्यासन का मतलब था अपने जीवन में ढालना। श्रवण पूरी तरह सुनना, आज इसको पठन बोल सकते हैं। फिर मनन, चिंतन मनन करना और फिर उसमें से उन बातों को अपने जीवन में अपने हिसाब से अपने ढालना, यही एक काम था। और पेपर के रूप में आपका जीवन एक प्रमाण था। पेपर के रूप में राइटअप नहीं था कि आप लिख के दो कि आप क्या क्या जानते हो, ना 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 ना। पेपर के रूप में आपका जीवन, आपका व्यवहार, आपका कार्य ही प्रमाण था, इसी का पेपर होता था। समय के दौर पे हमने ये कहना शुरू करा ये पुरातन चीज़ें हैं, प्राचीन चीज़ें हैं, वर्तमान में नहीं चलेंगी। मैं कहता हूँ वर्तमान में ही चलेंगी, रूप ही अलग होगा। मैंने एक नया सिस्टम डिजाइन किया, इसको मैंने बोला UPLC। U means understand, P means problem, L means learn and C means communicate. क्या कम्युनिकेट होगा आपके ज्ञान से? तो मैंने ये तीन चार चीज़ें बनाई, UPLC। सबसे पहले बच्चों को कोई चैप्टर दिया, बच्चों से बोला बेटा इसमें से क्या क्या अंडरस्टैंड होता है। अंडरस्टैंड का मतलब है WH family का आंसर, what how in सब फैमिली का आंसर, वो हो गया आपका अंडरस्टैंड। फिर P, जरूरी नहीं है कि सारी बातें आपको अंडरस्टैंड हो जाए, जो नहीं समझ आए वो P का मतलब है प्रॉब्लम। आप प्रॉब्लम उसको मार्क करके लाएं अगले दूसरे चैप्टर में। अब जब क्लास में 40 बच्चे हों, 400 बच्चे हों, 4000 बच्चे हों, इन 4000 बच्चों में बहुत कम ऐसा होगा कि दो बच्चों की प्रॉब्लम सेम होगी। एक दूसरे की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर दो और खग ही जाने खग की भाषा बेहतर। इतनी तेजी से चला, बच्चा बच्चे से क्वेश्चन पूछने लगा, बच्चा बच्चे को बताने लगा। जब कोई आप किसी को सिखाते हैं तो आपको उसको thanks कहना चाहिए, क्योंकि आप ज़्यादा सीखते हैं। दुनिया के ये पता नहीं क्यों भूल गई दुनिया इस बात को कि जब आप सिखाते हैं तो आप ज़्यादा सीखते हैं। मैंने सिस्टम को इस्तेमाल किया, बच्चे जब दूसरे को सिखाने लगे लीडरशिप का गुण आया, बच्चे को समझ से बात समझा देने के बाद आत्मविश्वास का गुण आया, बच्चा खुद भी कंसेप्ट को अच्छी तरह समझ गया, बच्चा उसमें होने वाले सवालों को भी समझ गया कि क्या क्या सवाल हो सकते हैं।
प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, अंडरस्टैंडिंग बढ़ गई। अब अंडरस्टैंडिंग बढ़ने के बाद मनन तक का काम खत्म हो गया। अब निध्यासन का काम था कि इसको लर्न करूं अपनी लाइफ के लिए कि मेरी लाइफ में इसका इस्तेमाल क्या है। मैंने उसको लर्न में डाला, कुछ लाइफ के लिए, कुछ एकेडमिक के लिए। सारा एकेडमिक के लिए नहीं है, सारा लाइफ के लिए भी नहीं होगा। उसको इस तरह डाला क्योंकि जीवन में कब काम आएगा मुझे मालूम नहीं, इस दुनिया इस समाज को भी मालूम नहीं, परंतु आपको तैयारी करके रखनी पड़ेगी। लर्न हुआ। अब सी जो बड़ा इंपॉर्टेंट था, उसका मतलब था कम्युनिकेट क्या हो आपके ज्ञान से। तो सबसे पहले आपको सी के अंदर मैंने कॉज पे काम किया कि सी का पहला पार्ट है कॉज। आप ये बताएं इस ज्ञान का कारण क्या था, किस कारण से ये ज्ञान अपने एग्जिस्टेंस में आया था, सी में हुआ। उसके बाद कंप्लीट इंफॉर्मेशन, इस ज्ञान की भविष्य में संभावनाएं क्या हैं, ये नंबर 2 पे मैंने डाला। और मैंने यहाँ कहा कि इस ज्ञान से आप फ्यूचर को कैसे देख पाएंगे, मुझे ये भी आपसे जानना था। तीसरा, इस ज्ञान से आप क्रिएट करके क्या देंगे। तो कम्युनिकेट में मैंने 3 चीज़ें रखी, कॉज, कंप्लीट इंफॉर्मेशन या ओब्लिक फ्यूचरिस्ट, और तीसरा आप क्रिएट करके क्या देंगे। मैं अक्सर नंबर 2 में बोलता हूँ कंप्लीट इंफॉर्मेशन में, आज की दुनिया में लिटरेट लोग ज़्यादा हैं, एजुकेट कम है। लिटरेट और एजुकेट में जो फ़र्क है वो सिर्फ इसी बात का है कि एजुकेटेड आदमी फ्यूचरिस्ट होता है, वो भविष्य को पढ़ लेता है, और लिटरेट आदमी सिर्फ किताब पढ़ता रहता है। वो दी हुई इंस्ट्रक्शन को पढ़ता है, दिए हुए निर्देश पढ़ता है, बोर्ड पढ़ता है, लोगों के पत्र पढ़ लेता है, भविष्य नहीं पढ़ पाता। भविष्य के लिए वो लोगों से पूछता है, आप बताओ मेरा क्या होगा। कभी पंडित जी पे जाता है, कभी बाबा जी पे जाता है, कभी ज्योतिष पे जाता है। अरे भाई, जब पढ़ लिया है तो फिर किसका, तू तो खुद ज्योतिष है। तू अगर अपना भविष्य नहीं पढ़ पाता, तो समय को नहीं पढ़ पाता, तो इस दुनिया को नहीं पढ़ पाता। मुझे दुख है कि तूने मेरे दुनिया के, मेरे इतिहास के समय को व्यर्थ कर दिया, तूने कितनी सारी ऑक्सीजन व्यर्थ कर दी, तूने इस दुनिया के खाद्य पदार्थ व्यर्थ कर दिए, अगर तू भविष्य नहीं पढ़ पाता तो। मैं तो ये सबसे बड़ा पेनफुल रहता है कि जब पढ़ा लिखा आदमी भी गलती करता है तो मैं कहता हूँ हे भगवान, ये शिकार हैं या शिकारी, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। तो दोस्तों, मैंने यूपीएलसी से इस तरह ऐड करा कि कैसे बच्चा चैप्टर को समझे। अब चैप्टर समझ गया, व्यवहार में आ गया, अब आगे क्या, तो मूल्यांकन कौन करे इनका? अक्सर मूल्यांकन दूसरे लोग करते हैं अपने संदर्भ से।
किसी को कोई मुझसे 4 सवाल पूछ करके मेरी काबिलियत और नाकाबिलियत कैसे जान सकता है? आपने कोई मुझसे सवाल पूछा और हो सकता है उस समय मुझे आंसर वो ना आ रहा हो, क्योंकि याद करने की दुनिया है, ना आ रहा हो। आपने तो मुझे लेबल लगा दिया कि मैं कमज़ोर हूँ, मगर कोई गारंटी थोड़ी कि मुझे अब नहीं आया तो कल आंसर नहीं आएगा, मगर आपका लेबल तो सारी ज़िंदगी चलता है मुझसे। तो मैंने कहा नहीं, मूल्यांकन स्वयं करना पड़ेगा, क्योंकि आप ही जानते हैं कि आप कितने जानते हैं और कितना नहीं जानते, और जान सकते हैं। अगर नहीं जानते तो जान सकते हैं, ये गारंटी है। मैंने इस चीज़ पे काम किया स्वयं मूल्यांकन पर कि एग्जामिनेशन कैसा हो। आप बताओ कि ताजमहल के बारे में आप कितना जानते हो, आप बताओ आप लाल किले के बारे में कितना जानते हो, पाइथागोरस के बारे में कितना जानते हो, बनिस्बत कि मैं एक सवाल पूछूं आप वो जानते हो या नहीं जानते हो। क्योंकि अगर आप किसी ने मुझसे पूछा कि भगवान राम के पिता का नाम बताओ और मुझे याद ना हो, और भगवान राम के 20 रिश्तों को याद हो, तो उसके हिसाब से मैं फेल हूँ, मगर बाकी 19 मुझे रिश्ते याद हैं, तो मुझे आप पास तो नहीं कर रहे ना। तो एग्जामिनेशन डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं है कहीं। इस चीज़ पर मैंने काम किया कि नहीं, बच्चे से उपयोगिता पूछी जाए कि ये बता बेटा कि जीवन में जो जो मालूम है और तेरी उपयोगिता किसी बड़ी चीज़ के बनने में तेरी उपयोगिता क्या है, तो उसकी पूरकता में तेरी भागीदारी क्या है। क्वालिटी एजुकेशन पर अक्सर सवाल खड़ा होता है कि क्वालिटी एजुकेशन है क्या। दोस्तों, क्वालिटी एजुकेशन है जब मुझे जीना आ जाए, जब मुझे दुनिया के बने रहने में, अभ्युदय में, उसके बढ़ाव में मेरी भागीदारी करनी आ जाए, यही तो पर्पज है। शिक्षा का पर्पज ये है कि मैं अपने को जान सकूं, वर्तमान को समझ सकूं, संबंधों को समझ सकूं और वर्तमान के अभ्युदय में अपनी भागीदारी कर सकूं, उसके आगे बढ़ने में मेरी भागीदारी, इसी को तो शिक्षा है। ये तीनों काम जब हो जाते हैं तो मुझे समझ आता है कि एजुकेशन हो रही है। मैंने इससे आगे और गया कि भविष्य के स्कूल कैसे होने चाहिए। दोस्तों, हम जो भी वर्तमान में पढ़ रहे हैं ये सभी स्किल है। पाइथागोरस थ्योरम एजुकेशन नहीं है, स्किल है। ट्रिग्नोमेट्री स्किल है, न्यूटन के लॉ स्किल है। आप जो भी इकोनॉमिक्स के लॉ पढ़ते हो सब स्किल हैं। एजुकेशन क्या है? एजुकेशन वैल्यूज है कि उन स्किल से आप क्या वैल्यूज करेंगे, आपके अंदर नैतिकता क्या होगी, आपके अंदर विश्वास कितना होगा, भागीदारी कितनी होगी। ये वैल्यूज हैं जिसकी आप कीमत नहीं लगा सकते। एक सिंपल भाषा में अगर आप समझें तो वैल्यूज वो है जिसकी आप वैल्यू नहीं कर सकते, आप उसकी कॉस्ट नहीं पे कर सकते। जैसे मेरे और आपके बीच में विश्वास, कितनी कॉस्ट देंगे विश्वास रखने की आपके ऊपर, आप उसकी कॉस्ट पे नहीं कर सकते। ये हमेशा विदाउट कॉस्ट होते हैं, उसको वैल्यूज बोलते हैं। तो भविष्य के स्कूल कैसे होंगे? ये 50% टाइम स्किल का होगा, 30% टाइम वैल्यूज का होगा और 20% टाइम वाई वैल्यूज का होगा कि ये वैल्यूज क्यों।
क्योंकि जब मैंने कहा कि वैल्यूज़ का मतलब उसको बताना, और जो 20% टाइम मैंने मांगा है कि वो क्यों हो ऐसा करे, ये उसको बताना ज़रूरी है। नहीं तो कल दिग्भ्रमित होगा और वो ये कहेगा कि रामायण हो या महाभारत हो, ये कहानियाँ थी। कल रामायण महाभारत तक तो गुजारा हो गया, कल ये ना कह दे कि गांधी, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, नानक और भगवान महावीर भी एक पात्र थे ड्रामे के, ये ना कह दे। इसके लिए मुझे उसको समझाना पड़ेगा कि क्यों है ये। धन्यवाद दोस्तों।
इस चर्चा का उद्देश्य किसी की आलोचना करना नहीं, बल्कि आलोचना से समाधान की ओर बढ़ता एक कदम है। और इसी तरह का कार्यक्रम हम आपको आपके बीच में लेकर आते रहेंगे। आप हमारा कार्यक्रम इसी प्रकार देखते रहें।